तो दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि मैं हर संडे आता हूं, लाइव स्ट्रीम करता हूं अपने चैनल पर और आप लोगों के चैनल चेक करता हूं। बहुत सारे लोगों ने एक फीडबैक मुझे दिया कि सर जब आप चैनल चेक करते हो तो बस आपका ही फेस दिखाई देता है, हमें अपना चैनल दिखाई नहीं देता, कौन कौन सी गलती हम कर रहे हैं, ये हमें लाइव दिखे तो और भी ज़्यादा बढ़िया रहेगा। तो मैंने लास्ट संडे को आपको बोला था कि मैंने एक Webcam बाय किया है अमेजोन से, लेकिन मैं सोच रहा था कि मेरे को वो पहले ही डिलीवर हो जाएगा, बट वो हुआ नहीं, लेकिन फाइनली वो मुझे अभी डिलीवर हो गया है। ये है लॉजिटेक का C922 webcam और मैं आपको बता दूं ये एक full HD video streaming webcam है और ये काफ़ी बढ़िया Webcam है। इसके अंदर आपको डुअल माइक्रोफोन भी मिल जाएंगे, Webcam भी मिल जाएगा। और मैंने देखा है कई यूट्यूबर्स की वीडियो में और बहुत सारे इसके रिव्यू देखे हैं, इसके अंदर आप विदाउट ग्रीन स्क्रीन भी बैकग्राउंड चेंज कर सकते हैं। तो इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे पहले तो हम, उसके बाद देखेंगे कि इसके कौन-कौन से फीचर मिलते हैं। बाकी कल संडे को आप देखेंगे जब मैं इसको लाइव स्ट्रीम में यूज़ करूंगा कि ये कैसा है। बाकी यार ये महंगा पड़ गया मुझे, क्योंकि इसकी जो प्राइस है वो जनरली 9000 से 11000 के बीच वेरी होती रहती है, लेकिन जब मैंने इसे परचेज किया तो दस हज़ार आठ सौ चौंसठ रुपये का ये मुझको पड़ा है। तो चलिए यार पहले देखते हैं अनबॉक्सिंग। तो दोस्तों ये है लॉजिटेक की तरफ से आने वाला काफ़ी पॉपुलर एक Webcam, जिसका मॉडल नंबर है C922 pro H D stream webcam. जहां तक वीडियो क्वालिटी की बात है तो टेन एटी पी पे थर्टी एफ पी एस देता है और सेवन ट्वेंटी पी पे सिक्सटी एफ पी एस देता है। ट्राइपॉड इसके अंदर इंक्लूड है, शायद इसी बॉक्स में हमको मिल जाएगा। और ये काफ़ी बेहतरीन Webcam माना जाता है। मैंने भी काफ़ी वेट किया इस Webcam का, क्योंकि मैंने इसको अमेजोन पे किया था लॉकडाउन में ऑर्डर, लेकिन ये डिलीवर नहीं हो पाया था। अभी मुझे काफ़ी दिनों के बाद ये डिलीवर हुआ है। तो चलिए सबसे पहले हम इसकी जो सील है उसको कट कर देते हैं और फिर इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं कि भाई इसके अंदर हमको क्या-क्या मिल जाता है। तो फाइनली मैं इसको बाहर निकाल रहा हूँ और यहाँ पे देखिए Webcam रखा हुआ है और इसको मैं यहाँ इस तरह से खोल देता हूँ। और यहाँ पर Webcam के साथ आपको केबल भी मिल जाती है। तो सबसे पहले हम दिखाते हैं आपको Webcam. तो Webcam की क्वालिटी मुझे काफ़ी अच्छी लग रही है, बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छी है। बाकी इसके अंदर डुअल माइक्रोफोन भी मिलते हैं, तो वो भी हम टेस्ट करके देखेंगे कि उसकी वॉइस कैसी है। बाकी दिखने में बहुत ही अच्छा है। और यहाँ पे देखिए इस तरह की आपको केबल मिल जाती है और ये जो है ये एक यूएसबी टाइप ए केबल है, आप देख सकते हैं। और केबल की जो लेंथ है वो भी काफ़ी ठीक ठाक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इसको मैं अभी साइड में रखता हूँ और देखता हूँ इसके अंदर और हमें क्या-क्या मिलते हैं। तो यहाँ पे अगर मैं बाहर निकालूँ तो जैसा कि इसमें लिखा हुआ था कि भाई एक ट्राईपोर्ट आपको मिल जाता है। तो ये जो छोटू सा ट्राईपोर्ट है इसको भी बाहर निकालते हैं। तो भाई ट्राईपोर्ट की जो क्वालिटी है ना वो वाकई में बहुत ज़्यादा अच्छी है, बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का, बहुत ही अच्छी बिल्ड क्वालिटी का ट्राईपोर्ट है। और यहाँ पे I think इसको हम एक्सटेंड भी कर पाएंगे, I think हाँ बिल्कुल, ये इस तरह से हम जो है इसको एक्सटेंड भी कर सकते हैं। आप देखिए इस तरह से हम तीनों जो इसकी स्टैंड है इसको हम इस तरह से एक्सटेंड कर पाएंगे और ये कुछ इस तरह से जो है खड़ा हो जाएगा। तो इसकी भी क्वालिटी काफ़ी अच्छी लगी मुझे, तो बहुत ही अच्छा लग रहा है ये, और बिल्ड क्वालिटी तो बहुत बढ़िया है ही। तो चलिए इसको भी यूज़ करेंगे। इसके अलावा यहाँ पे हमें और क्या मिलता है, यहाँ पे एक हमें ये एक पेपर वर्क मिल जाता है और ये एक तरीके से इसका एक यूज़र मैनुअल है, तो इसकी भी ज़रूरत पड़ती रहती है, तो इसको भी हम साइड में रख देते हैं। इसके अलावा और देखते हैं हमें और क्या मिलता है। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं ये है एक्स स्प्लिट और ये थ्री मंथ का प्रीमियम लाइसेंस हमको मिल जाएगा। इसकी मदद से हम क्या कर सकते हैं कि ये Webcam जो है ना, इसमें विदाउट ग्रीन स्क्रीन हम बैकग्राउंड को चेंज कर सकते हैं, लेकिन तीन मंथ का ही हमको लाइसेंस मिला है। उसके बाद अगर हमको पसंद आएगा तो हम इसे बाय भी कर सकते हैं। तो इस तरह से Webcam नजर आता है। और यहाँ पे आप देखेंगे तो आपको ट्राईपोर्ट जो है इसका जो साथ जो आया है उसको माउंट करने का ऑप्शन भी मिल जाएगा। आप यहाँ पे ट्राईपोर्ट माउंट भी कर सकते हैं। इसके अलावा आप इस स्टैंड को इस तरह से ओपन कर सकते हैं और चाहें तो लैपटॉप कंप्यूटर के ऊपर भी आप इसको जो है आ, सेट कर सकते हैं। और यहाँ पे देखिए ये रबड़ की एंटी स्किड पैड आपको मिल जाता है, जिससे आपका जो कंप्यूटर वगैरह वो भी ख़राब नहीं होंगे और इजीली ये रखा रहेगा। और यहाँ पे आप चाहें तो आप इस तरह से स्टैंड पे भी बना के इसको रख सकते हैं, यानी कि स्टैंड बनाइए और अपने टेबल पे इसको रख दीजिए। तो अब भैया इसको यूज़ करने की बारी है और देखते हैं कि इसकी क्वालिटी कैसी है। तो दोस्तों हमने यहाँ पे अपने Webcam को इसके जो स्टैंड यानी ट्राईपोड इसके साथ आया था तो उससे माउंट करके यहाँ पे डेस्क पे रख दिया है। सामने आप देख रहे हैं ब्लू येती माइक है, क्योंकि फिलहाल जो मैं आवाज़ रिकॉर्ड कर रहा हूँ वो ब्लू येती माइक से ही कर रहा हूँ और सामने स्क्रीन है। चलिए अब मैं आपको दिखाता हूँ कि भाई इसको हम ओबीएस में कैसे लेंगे, क्योंकि जब मैं आपके चैनल चेक करूंगा तो एक तरफ मैं खुद दिखाई दूंगा और दूसरी तरफ आपके चैनल वगैरह भी दिखाई देंगे। तो मैं आपको दिखाता हूं कि ओबीएस में हम इसको कैसे ऐड करते हैं। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, प्लस के निशान पे क्लिक करना है और यहाँ पे जाना है आपको वीडियो कैप्चर डिवाइस में। वीडियो कैप्चर डिवाइस में न्यू क्रिएट न्यू आता है, इस पे ओके कर देना है। और यहाँ पे देखिए ये आ गया C922 pro stream webcam और यहाँ पे आ चुका है। इसके बाद क्या करेंगे हम, यहाँ पे रेजुलेशन की अगर बात है तो कस्टम रखेंगे और यहाँ पे हम ये 1080p पे है तो 1920 और 1080p हमें सेट कर देंगे। इसके बाद FPS की बात रखें तो हमें 30 रख लेते हैं और बाकी सब छोड़ देते हैं। हम चाहें तो इस तरह से कलर वगैरह भी हम देखिए चेंज कर सकते हैं, जैसे कलर वगैरह चेंज कर सकते हैं हम। और बाकी ये देखिए इस तरह से कलर भी चेंज हो जाएगा। बाकी अभी क्या प्रॉपर मेरे पास इस वाले देखिए मेरा यहाँ पे आ चुका है इस तरह की इसकी क्वालिटी आप देख सकते हैं। हालांकि लाइटिंग का जो सिस्टम है आज थोड़ा सा चेंज हो गया है, क्योंकि मोस्टली जो मैं शूट करता हूँ वो अलग तरह की लाइट होती है, मतलब उसका डायरेक्शन अलग होता है और आज थोड़ा सा डायरेक्शन चेंज है। तो अभी तो मैं इसका रिव्यू कर रहा हूँ, बाकी इसकी क्वालिटी ठीक है। और जैसे ही आ, मैं लाइव वगैरह करूँगा तो थोड़ा लाइट वगैरह का भी मेरे को जो डायरेक्शन है वो चेंज करना पड़ेगा, कुछ और लाइटें रूम में ऐड करवानी पड़ेगी। बाकी इसकी क्वालिटी आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी क्वालिटी है। और ये देखिए बिल्कुल कोई शेक वगैरह नहीं है, क्वालिटी ठीक है। अब हम देखेंगे कि भाई अभी तक तो ये जो ऑडियो आप सुन रहे थे ये ब्लू येती माइक से हमारे जो है रिकॉर्ड हो रही थी, और अब हम इसका खुद का एक बार ऑडियो देखेंगे कि इसका खुद का जो डुअल माइक्रोफोन इसके अंदर दिया गया है उसका ऑडियो कैसा है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए मैंने इसका माइक्रोफोन जो है वो यहाँ पे ऐड कर लिया है और अभी हम देखते हैं कि भाई ये जो Webcam है इसकी रिकॉर्डिंग कैसी है। तो ये जो वॉइस आप सुन रहे हैं ये मैं वेब कैम के जो डुअल माइक्रोफोन है उन्हीं से रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो आप मेरे को बताइए कि इसकी वॉइस कैसे रिकॉर्ड होती है, क्योंकि मैं तो अभी इसे सुन नहीं पा रहा हूँ, सिर्फ रिकॉर्ड ही हो रही है। बाकी पहले जो मैं माइक यूज़ कर रहा था वो था ब्लू येती माइक। तो अब मैं देखूंगा, मैं सुनूंगा जब इसको कि लाइव में मुझे ब्लू येती माइक ऐड करने की ज़रूरत है या फिर इसी के डुअल माइक्रोफोन से मेरा काम चल जाएगा। तो जब मैं वेब कैम को अनबॉक्स कर रहा था तो मैंने आपको बताया था कि इसके साथ आपको तीन महीने का एक एक्स स्प्लिट का भी जो है प्रीमियम सब्सक्रिप्शन मिलता है, जिससे आप क्या बैकग्राउंड को रिमूव कर सकते हैं। उसके लिए हमको ये एक्स स्प्लिट वी कैम ये वाली जो सॉफ्टवेयर है ये डाउनलोड करनी पड़ती है। तो यहाँ पे देखिए डाउनलोड मैंने की हुई है और यहाँ पे देखिए ये स्किप लॉगिन कर देता हूँ फिलहाल मैं। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से मैं आ जाता हूँ यहाँ पे, और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अभी जो मेरे पीछे बैकग्राउंड है ना मैं इसको रिमूव कर पाऊंगा। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से आप रिमूव कर सकते हैं। गॉट it पे जाता हूँ तो ये देखिए रिमूव हो चुकी है। इसके बाद चाहें तो हम यहाँ पे ओरिजिनल, ये है मेरी एक्चुअल में, ये ओरिजिनल आ गई है। और यहाँ बैकग्राउंड भी जो है चेंज कर सकते हैं। ये देखिए बैकग्राउंड चेंज हो गई है। हालांकि अभी लाइट प्रॉपर नहीं है, नहीं बहुत अच्छे से हो जाती है। और ये देखिए इस तरह से जो है आप कर सकते हैं इसको। और यहाँ पे देखिए इसके अलावा अगर आप चाहें कि भाई देखिए मेरी ये ओरिजिनल रहे और मैं ब्लर कर दूं तो इस तरह से देखिए आप ब्लर भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए ब्लर हो जाएगा बैकग्राउंड और खाली मैं मैं नज़र आ रहा हूँ। और आप चाहें तो यहाँ से कोई ऐड बैकग्राउंड भी कर सकते हैं। लेकिन अब इसको हम ओबीएस में कैसे लेंगे वो हमको देखना पड़ेगा। तो देखिए ओबीएस आ गया, यहाँ पे मैं प्लस के निशान पे क्लिक करता हूँ और वीडियो कैप्चर डिवाइस में जाता हूँ, ओके करता हूँ। ओके करने के बाद हमें क्या करना है, यहाँ पे जो C nine double two pro stream webcam है ये नहीं सिलेक्ट करना, बल्कि एक्स स्प्लिट जो है ना ये सिलेक्ट करना है और इसको हम सेलेक्ट कर देंगे। इसके बाद हम यहाँ पे कस्टम कर देते हैं। रेजुलेशन की अगर बात करें तो हम कर देते हैं ये लो जी, हमारा रेजोल्यूशन भी हो गया। और यहाँ पे हम इस तरह से जो है देखिए, अब यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए इसमें जो चीज़ आ रही है वो यहाँ भी आ रही है। अगर मैं यहाँ से बैकग्राउंड चेंज कर दूंगा तो देखिए हमारा यहाँ भी जो है बैकग्राउंड चेंज हो जाएगा। अगर मैं यहाँ पे बैकग्राउंड चेंज कर रहा हूँ तो आप देखिए ओबीएस में भी मेरा जो है बैकग्राउंड चेंज हो गया है। मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए ओबीएस में भी मेरा बैकग्राउंड जो है चेंज हो गया है। तो इस तरह से आप इसमें जो है बैकग्राउंड भी चेंज कर सकते हैं। और जो तीन महीने का सब्सक्रिप्शन आया है उसे मैं यहाँ पे यूज करूंगा तो मेरा ये जो वाटरमार्क है ये भी जो है यहाँ से रिमूव हो जाएगा।
तो दोस्तों फाइनली आपने देखी लॉजिटेक के C922 webcam की अनबॉक्सिंग। मैंने आपको बताया कि ओबीएस में हम इसे कैसे यूज कर सकते हैं, कैसे वीडियो क्वालिटी है इसकी, वो भी आपने देखी। बाकी मैं इतना कहूंगा कि आज मेरे लाइट का डायरेक्शन थोड़ा चेंज हो गया था, तो वो मेरे को दोबारा से थोड़ा सेटअप करना पड़ेगा, क्योंकि इससे अगर अच्छा आउटपुट चाहिए वीडियो के अंदर तो थोड़ा लाइट का डायरेक्शन मेरे को जो है सामने से देना पड़ेगा। अभी मैं साइड से लाइट दे रहा था। बाकी इसके अगर माइक्रोफोन की वॉइस की बात करें तो भाई देखिए मैं ब्लू येती यूज करता हूं, उससे अच्छा तो रिकॉर्ड नहीं करता है, लेकिन अगर हमारे पास मान लो कोई माइक है नहीं एक्सटर्नल, तो इसके जो वॉइस है वो भी बुरी नहीं है, काफी अच्छी वॉइस है, रिकॉर्ड कर लेता है। हालांकि मेरे पास ब्लू येती है तो जब मैं लाइव करूंगा तो मैं ब्लू येती से वॉइस रिकॉर्ड करूंगा और इससे मेरा वीडियो आएगा। इसके अलावा जहां तक बैकग्राउंड रिमूव वाला जो फीचर है वो तीन महीने के लिए आपको मिलता है इसके साथ। बाकी मेरे को नहीं लगता वो इतना ज्यादा यूजफुल है मेरे जैसे एक बंदे के लिए, क्योंकि मेरे को सिर्फ लाइव करना है तो मेरा बैकग्राउंड ठीक है और बाकी आपके चैनल ही चेक करने हैं। बाकी मैं इतना कहूंगा कि YouTube पे अगर आप स्ट्रीम करते हैं तो यार ये Webcam काफी अच्छा है और बहुत ही अच्छी क्वालिटी है इसकी, दस हजार की रेंज में आ जाता है। मेरे को हालांकि थोड़ा महंगा पड़ गया अभी, थोड़ा शॉर्टेज चल रही है। और इससे अच्छा Webcam एक्चुअल में मुझे अमेजन पे मिल भी नहीं रहा था। और मैं जब लाइव करता हूं तो बहुत सारे लोग कहते हैं कि सर आपका फेस फेस दिखता है, अ, हमारे चैनल तो दिखाई नहीं देते, तो मेरे को ये खरीदना पड़ा है। बाकी आप बताइए यार इसके बारे में, मेरे को काफी ठीक लगा यूट्यूब स्ट्रीमिंग के लिए, और जो भी आपके विचार हो आप कमेंट में लिख दीजिए। और अगर आपको ये परचेज करना है तो लिंक आपको जो है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बाकी इतना ही था आज की इस वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए। चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल पे क्लिक करें। इसी तरह की वीडियोस मैं आपके लिए हमेशा बनाता रहता हूं। मैं मिलता हूं आपसे फिर किसी नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।